बच्चों इंपॉर्टेंट Concept Series में आज हम लोग सीखेंगे Infinite Ladder में अगर हमको कोई कॉम्बिनेशन दिया हो कैपेसिटर का या रेजिस्टेंस का, तो उसका इक्विवेलेंट हम लोग कैसे निकालते हैं। बेटा कंसेप्ट दोनों के कॉमन होते हैं, बस जुड़ने के तरीके में अंतर आता है। Let's begin. Infinite ladder, अगर आपके पास कोई एक ऐसा कॉम्बिनेशन दिया हुआ हो जो कि टिल इनफाइनाइट जा रहा है, मतलब एक पर्टिकुलर कॉम्बिनेशन है जो अपने आप को रिपीट करते हुए टिल इनफाइनाइट जा रहा है, जैसे इस क्वेश्चन में दिया हुआ है कि हमें ए और बी के बीच का equivalent capacitance निकालना है और ये एक पर्टिकुलर कॉम्बिनेशन है जो अपने आप को रिपीट करता चला जा रहा है। और बेटा एम अपना ये हो कि इसमें हमें ए और बी के बीच का equivalent capacitance फाइंड आउट करना हो। अगर यही कंसेप्ट रेजिस्टेंस पे जाएगा तो भी कॉन्सेप्ट हमारा सेम रहेगा। क्या है वो कॉन्सेप्ट? बेटा इन्फिनिटी जो होता है वो किसी भी एक यूनिट को आप मल्टीप्लाई करते चले जाओ या इवन आप कह सकते हो ऐड करते चले जाओ तो आपको इन्फिनिटी मिलता है। तो सबसे पहले ऐसे क्वेश्चंस में क्या करो कि वो मिनिमम यूनिट काटो जिसको कि बार-बार रिपीट करके आप इस लैडर को पा रहे हो। जैसे अगर इस पर्टिकुलर केस की बात करें तो ये अगर हम तीनों capacitors को उठा लें तो ये अपना मिनिमम यूनिट होगा, यानी यही बार-बार रिपीट होकर के इनफाइनाइट फॉर्म कर रहा है। तो पहला स्टेप आप क्या करोगे कि ये जो, अ, मिनिमम यूनिट है इसको काट लोगे। इसको काट लिया, मतलब आप कर क्या रहे हो, इन्फिनिटी में से अगर आप एक को निकाल लो, एक यूनिट को, तो उस पर कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये 3 फेराड है, ये 6 फेराड है, ये 2 फेराड है। अब इसके बाद वाला जो बचा हुआ लैडर है बेटा वो भी तो इनफाइनाइट होगा ना, तो उसका भी तो capacitance वही आना चाहिए जो इसको जोड़ने के बाद आता। यानी इन्फिनिटी में से आप एक यूनिट काटो चाहे जोड़ो, उस पर कोई फर्क नहीं पड़ता। तो जो यूनिट आपने काटा उसके बाद भी तो इनफाइनाइट ही है वो, तो उसका भी capacitance वही आना चाहिए जो अगर इसको यूनिट को जोड़ दें तो आएगा। तो जो बचा हुआ है उसको आपने बोल दिया सी, और यही फाइनल capacitance भी है जो आपको फाइंड करना है। तो मेन कंसेप्ट क्या हुआ कि आपने सबसे पहले जो मिनिमम यूनिट था उसको काट लिया और जो बचा हुआ था उसका capacitance आपने सी बोला, और वो भी सी वही है जो इसको जोड़ने के बाद फाइनली आएगा। तो आप करोगे क्या, अब इसका इक्विवेलेंट निकाल लोगे और उसको भी सी के ही बराबर कर दोगे। बेटा अब इसमें बहुत ईजी हो गया, ये 6 और 3 इन दोनों को सीरीज में अगर आप ले लो तो इस कॉम्बिनेशन को आप रिप्लेस कर सकते हो इस कॉम्बिनेशन से, यानी ये बेटा 6 और 3 का सीरीज कॉम्बिनेशन आप बना लो 2 फेराड, और 2 और सी आपस में पैरेलल में है तो इसको आप लिख दो 2 प्लस सी। ये पॉइंट ए हो गया, ये पॉइंट बी हो गया। अब ये दो कैपेसिटर का सीरीज कॉम्बिनेशन बन गया बेटा, एक 2 और एक 2 प्लस सी। अब जैसे capacitors अगर सीरीज में हो तो उनको आप कैसे निकाल सकते हो, अगर दो हैं तो C one C two by C one plus C two. अगर यही रेजिस्टेंस होते हैं पैरेलल में तो जोड़ते हैं वो R one R two by R one plus R two. तो अब इसको कुछ नहीं बचा, अब इसको आप सॉल्व कर लो तो C one into C two by C one plus C two that is two plus two plus C that is C plus four, और इसको भी सी के ही बराबर कर दो, इसको भी सी के ही बराबर कर दो, ठीक है। क्यों? क्योंकि इन्फिनिटी में से आपने यूनिट को काटा या जोड़ा, उससे इन्फिनिटी पर कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। अब बेटा ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाएगी, सॉल्व कर लो इसको। तो ये आ गया इधर से four plus two C, C square plus four C, है ना, और क्वाड्रेटिक इक्वेशन अपनी बन गई C square plus two C minus four equal to zero. ये अपने पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ गई। यस, अब बेटा इसे सॉल्व करो तो minus b plus minus root b square minus four a c that is plus sixteen by two. अब बेटा इसको अगर आप सॉल्व कर लो अब तो ये बन जाएगा, बेटा रूट में आ गया ये ट्वेंटी, तो ये हो जाएगा two root five by two. तो आपको सी की दो वैल्यूज मिल गई। बेटा कौन सी दो वैल्यूज, कैंसिल करो टू को ऊपर नीचे, तो ये दो वैल्यूज। अब आपको ये ध्यान रखना है बेटा कि capacitance कभी नेगेटिव हो नहीं सकता, तो आप उसमें से माइनस वैल्यू को एलिमिनेट कर दो, हटा दो, तो आपको बेटा आपका फाइनल आंसर मिल गया ऑब्वियसली फेराड। ठीक है, तो ये जो कंसेप्ट है ये कैपेसिटर पे आपने चलाया है, एज it is ये रेजिस्टेंस से भी चल सकता है, बस जुड़ने का तरीका बदल जाएगा। जैसे कैपेसिटर पैरेलल में जोड़ते हैं, रेजिस्टेंस वैसे सीरीज में जोड़ते हैं। ठीक है, तो बेटा अब आप इस पर जो क्वेश्चंस आपके शीट में, आपके स्टडी मटेरियल में, बुक्स में कहीं भी हो, आप प्रैक्टिस करके देखो, आपको इससे हेल्प मिलेगी। बेटा इंपॉर्टेंट Concept Series playlist है, उसमें आप चेक कर लेना, उसमें कई कंसेप्ट हम लोगों ने, हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। और अगर कोई कंसेप्ट आपको और चाहिए तो बेटा उसके आप कमेंट बॉक्स में लिख दो, आपको हम लोग उस कमेंट को पहले ही कवर कर लेंगे। बेटा आपकी फिजिक्स की प्रिपरेशन को और अच्छा करने के लिए आप physics moonshot ऐप को डाउनलोड कर लो, उसमें आपको बहुत सारी फैसिलिटीज़ मिल जाती हैं। उसमें एक तो आप अपने डाउट्स भी पूछ सकते हो और उस चैट सेक्शन में जा करके उसमें आप पूरे फिजिक्स के टेस्ट हैं वो फ्रीली आप दे सकते हो और उसमें अपनी परफॉर्मेंस को चेक कर सकते हो। आप चाहे जेई चाहे NEET जिसके लिए भी तैयारी कर रहे हो। और एक बहुत बड़ा बेनिफिट, जब आप प्रिपरेशन करते हो किसी चीज़ की तो बेटा उसमें से आप जेई की चाहे NEET की कर रहे हो तो हो सकता है आपका कोई पर्टिकुलर चैप्टर उतना स्ट्रांग नहीं है जितना उसको होना चाहिए। अब आप क्या करते हो, अब आप उस चैप्टर को अगर स्ट्रॉन्ग करना चाहते हो तो अगर आप यूट्यूब पे जाके पढ़ो तो उसमें तो कंटेंट इतना ज़्यादा है कि आपको ये नहीं समझ में आता कि कहाँ से शुरू कहाँ पे अंत है ना। और प्लस उसके बाद अगर पढ़ भी लिया तो क्वेश्चंस कैसे करें, क्या पूरे चैप्टर पढ़ने के बाद क्वेश्चंस करें, तो ये चैप्टर तो बहुत बड़ा होता है। तो आप वहाँ पे chapter wise courses परचेज कर सकते हो विथ नॉमिनल कॉस्ट, बहुत ही नॉमिनल कॉस्ट पे 300, 350 एंड सो ऑन, इस तरह से आपको उस पर चैप्टर्स मिल जाते हैं। और उन चैप्टर्स में बिल्कुल बेसिक लेवल से कंपटीशन लेवल तक है और उसमें बिल्कुल जैसे क्लास में पढ़ाया जाता है ना कि पहले आपने इतना पढ़ लिया, अब ये होमवर्क कर लो, अब इतना पढ़ लिया, अब ये होमवर्क कर लो, तो इस तरह से बच्चों शीट के क्वेश्चंस, ऐसी भी बुक के क्वेश्चंस आप आराम से उसमें करते जाओगे और एकदम step by step, step by step आपका वो कवर होता चला जाएगा वो चैप्टर। कोई डाउट हो अगेन उसको आप पूछ सकते हो, ठीक है। अगर बेटा आपको one to one personal mentoring करनी है, डाउट क्लियरिंग करनी है, तो आप भी, वो भी आप पॉसिबल है। ये जो नंबर दिया हुआ है आपको, इस पर आप व्हाट्सएप करके जो ऑफिस टीम है उससे कनेक्ट हो सकते हो, उससे हेल्प ले सकते हो।